चलिए दोस्तों तो आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले से कुछ आ, कुछ कॉन्सेप्ट है उसको मैं थोड़ा सा क्लियर करने की कोशिश करूँगा। आ, उसके लिए देखिए आप जब जैसा अभी मैं बता रहा हूँ आपको कि जब मार्केट ऊपर से नीचे आता है तो ऑब्वियस बात है थोड़ा बहुत तो ऊपर जाएगा ही फिर नीचे आएगा फिर थोड़ा बहुत ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा। पर जब कभी ऊपर जाते वक्त फिर ऐसा कुछ है, करने लगे कहीं भी मार्केट तो इस केस को बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन फ़ेज़। इसमें अमूमन केस यही होता है कि मार्केट नीचे की तरफ़ ही जाए। ऐसे ही जब मार्केट ऊपर जाता है फिर नीचे आता है फिर ऊपर जाता है फिर नीचे आता है और फिर कुछ इस तरह का चाल चलने लगे मतलब कंसोलिडेट करने लगे तो इसमें भी अमूमन केस में ये माना जाता है कि मार्केट ऊपर की तरफ़ जाएगा। हमेशा तो देखो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी किसी चीज़ की नहीं होती, पर अमूमन केस ये माना जाता है कि ये ऊपर जाएगा, इसको बोलते हैं एक्यूमुलेशन फ़ेज़। जैसे अभी मैं थोड़ी देर पहले चार्ट में देख रहा था तो मुझे कुछ दिखा इस तरह का, तो मैंने आपको ये दाव पेच बताने की सोचा कि मैं क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको ये, ये चीज़ बताऊँ। अच्छा उससे पहले एक चीज़ और बता देता हूँ, हालाँकि इस चीज़ को अपन आगे डिस्कस करेंगे। जब कभी चार्ट में जब कभी चार्ट में कुछ इस तरह का बनते हुए दिख जाए फ्लैग, मैंने थोड़ा ऊपर से ड्रॉ लाइन कर दी है, मैं थोड़ा सा नीचे कर नीचे से कर देता हूँ, इस तरह से लाइन ड्रॉ होती हुई दिख जाए। देखिए प्राइस इस तरह मूव कर रहा है ना, support पे आता है, रेजिस्टेंस पे जाता है, फिर देखो आपका आ, शायद मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ, आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा। हाँ आप देखिएगा, तो मैं यहाँ से एक ट्रेंड लाइन लेता हूँ, है ना, और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा बॉडीज, कल हमने support और रेजिस्टेंस ड्रॉ करना सीखा था, है ना, तो ज़्यादा से ज़्यादा बॉडीज और ज़्यादा से ज़्यादा विक को टच करते हुए मुझे लाइन ड्रॉ करनी है, तो मैंने ये लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक है। ऐसे ही एक लाइन मैं नीचे ड्रॉ करूंगा। चलिए तो दोस्तों इसको बोलते हैं फ्लैग, हालांकि इसके बारे में अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये क्या फ्लैग क्या, क्या कहता है, ये फ्लैग भी वही कहता है डिस्ट्रीब्यूशन फेज। जैसे मार्केट ऊपर से नीचे आता है और मार्केट कुछ इस तरह चलने लगे तो अमूमन केस में मार्केट नीचे गिरता है। मैं आपको देखो यहाँ और बताता हूँ, एक दो जगह दिख जाएगा कहीं, नहीं यहाँ से तो नहीं दिखा। ये देखिए मार्केट यहाँ से गिरा, यहाँ से मार्केट नीचे गिरा, अब यही मार्केट यहाँ पे चलने लगा साइडवेज। तो अमूमन मुझे विक को टच करना है, अमूमन बॉडीज को टच करना है। तो ये एक तरह का क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन फेस हो गया। फिर मार्केट देखो नीचे गिर गया। अब देखो यहाँ पे फ्लैग, देखिए ये फ्लैग, ये अभी ऊपर ऊपर बनाया था ना अपन ने, ये ऊपर बनाया था, उसी तरह का ये ऊपर बनाया था, मार्केट नीचे गिरा, ये बना, मार्केट नीचे गिरा, ये बना, मार्केट नीचे गिरा। अब देखिए, अब मार्केट जहाँ से नीचे गिरा ना, लगभग लगभग उसी उस पे वापस पहुँच गया, तो हमें यहाँ पे फिर ट्रेड नहीं लेनी है, क्योंकि अब यहाँ पे हमारा जो हम जो चाल हमने देखी थी, जो चाल पकड़ी थी, वो हमारी चाल टूट गई है। तो अभी मैं फिलहाल के लिए इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। ये कॉन्सेप्ट मुझे अभी चार्ट में दिखा था, इसलिए मैंने सोचा आपको बता दूँ। चलिए, तो हम यहाँ बात करने वाले थे, आज की क्लास जो है हमारी प्राइस एक्शन की क्लास है। तो प्राइस एक्शन की क्लास का मतलब कल भी थोड़ा सा शायद आपको बताया हो, प्राइस एक्शन क्या होता है, मैं सबसे पहले इसको डिस्कस करते हैं। प्राइस एक्शन मतलब जब कभी हम चार्ट में पिछली हिस्टोरिकल प्राइस के आधार पे आगे का मूवमेंट निकालने की कोशिश करते हैं, पिछली चाल के हिसाब से आगे की चाल पकड़ने की कोशिश करते हैं, जिसमें हम प्राइस एक्शन ट्रेडिंग में जिसमें हम support resistance का यूज करेंगे, जिसमें हम टाइम का यूज करेंगे, जिसमें हम प्राइस का यूज करेंगे, जिसमें हम वॉल्यूम का यूज करेंगे। इतनी सारी चीजों का हमें यूज करना होता है प्राइस एक्शन ट्रेडिंग। और प्राइस एक्शन ट्रेडिंग दोस्तों इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग से काफी अच्छा एक्यूरेसी देती है। ऐसा नहीं है इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग नहीं देती, इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग भी देती है, पर दोनों का कंपेयर किया जाए तो सबसे अच्छा आपको प्राइस एक्शन ट्रेडिंग में एक्यूरेसी देखने को मिलेगी। तो अपन जो भी चीजें मैंने अभी थ्योरी में बताई है, प्राइस, टाइम, वॉल्यूम, उसको एक बार अपन क्या करते हैं, दोबारा से support resistance ड्रॉ करते हैं ताकि आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस होगी, है ना। दोस्तों मेरा मोटिव ये नहीं है हम कोर्स को भगाना नहीं चाहते, हम अपन जितना भी आ, सीखें उनको एकदम परफेक्ट सीखें। कल मैंने आपको support resistance बताया है ना, आज मैं एक बार फिर दोबारा से support resistance ड्रॉ करने के बाद प्राइस एक्शन के आधार पर जो अभी प्राइस, वॉल्यूम और मैं यहाँ पे वॉल्यूम, प्राइस और एक और जो है टाइम, इन तीनों की बात करने वाला हूँ। तो कल हमने डिस्कस किया था। अच्छा देखिए, आप यहाँ देखिएगा ध्यान से, ये एक सबसे पहले आपको क्या करना है, एक घंटे के चार्ट में आपको रिसेंटली बार बार प्राइस किस लेवल तक आया है वहाँ आपको लाइन ड्रॉ करनी है। तो मैं यहाँ जाता हूँ, यहाँ से एक पैरेलल चैनल लेता हूँ और मुझे लगता है कि रिसेंटली प्राइस इस लेवल पे आया है एक बार, और मुझे कुछ एक इस तरह का भी दिख रहा है, इस तरह का। देखो अब आप सोच रहे हो मैंने दो लाइनें क्यों ड्रॉ की, मुझे कुछ इसका आ, जो चाल है कुछ ऊपर की तरफ ही दिख रही थी, इसलिए मैंने ऐसी एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर दी और एक मैंने ये हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर दी है। तो आपके support और Resistance कैसे भी हो सकते हैं, आड़े टेढ़े तिरछे कैसे भी हो सकते हैं, ऐसा मैटर नहीं है, कहीं लिखा नहीं है कि ऐसे ही होंगे। अच्छा दूसरा, दूसरा मैं करता हूं, मुझे ऐसा लगता है, है ना, कि बार बार प्राइस इस लेवल पे आ रहा है, तो मैंने ये मोटा जोन बना दिया ताकि ज्यादा ज्यादा विक, ज्यादा ज्यादा विक को, ज्यादा ज्यादा बॉडीज को कवर कर सकें। कुछ एक बाहर निकल जाए तो हर एक को तो कवर नहीं कर सकते ना। तो ये सबसे पहला काम हमारा एक घंटे में हमारा ये था, तो हमने क्या कर लिया, support resistance. प्राइस एक्शन में हमने अभी बात की थी support resistance ड्रॉ करना है, तो हमने support resistance ठीक है ड्रॉ कर लिया। अब एक सवाल आ रहा होगा आपके मन में, सर आपने यहाँ ही क्यों किया, यहाँ क्यों नहीं किया, आप यहाँ भी कर सकते थे, है ना। तो दोस्तों इसके पीछे रीजन ये है कि अभी मार्केट यहाँ है, अभी मुझे ट्रेड यहाँ लेनी है। आज से दो महीने पहले क्या प्राइस रहा था, कितना नीचे गया था मार्केट या कितना ऊपर था, उससे क्या मतलब है हमें। अब मैं यहाँ पर support resistance ड्रॉ करने से मुझे कोई फायदा ही नहीं है, मुझे तो ट्रेड यहाँ लेनी है ना, मुझे तो अपनी ट्रेड यहाँ खोजनी है कि क्या मेरी ट्रेड यहाँ बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है। जब वास्तव में ट्रेड बनेगी दोस्तों तभी आपको ट्रेड लेनी है, इस चीज का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। ऐसा नहीं जबरदस्ती में कुछ समझ नहीं आ रहा फिर भी अपन लगे हैं, जबरदस्ती ट्रेड नहीं लेनी है। जब वास्तव में मार्केट में कुछ अच्छी चीज दिखेगी ना, हम आपको, आपको खुद को पता चल जाएगा, हम आपको बाकी बाकायदा इस चीज को बताएंगे डिटेल में, आपको खुद को पता लगने लगेगा कि हाँ यार यहाँ पे ट्रेड बन रही है। तो एक घंटे के चार्ट में हमें ये काम करना है। फिर हम क्या करेंगे, तीस मिनट में, हो सकता है आपको पूरा चार्ट ना दिख रहा हो, मैं थोड़ा सा कोशिश करता हूँ इसको जूम करने की और छोटा करने की। हम्म। अच्छा, तीस मिनट में कुछ ऐसा लेवल दिख रहा है आपको जहां बार बार प्राइस आया या बार बार यहां से लौटा, तो मुझे एक लेवल ये दिख रहा है, यदि मैं यहां से लाइन ड्रॉ करूं, यदि सॉरी, यदि मैं यहां से लाइन ड्रॉ करूं तो आप देखेंगे कि काफी टाइम, काफी टाइम तक मार्केट, देखो यहाँ टच किया, देखो ये टच किया, इस लाइन को आप चाहे तो मोटा भी बना सकते हैं। मोटा इन the sense आप ऐसे जोन बना सकते हैं, जैसे मैंने अभी ये जोन ड्रॉ किया है, तो आप मैं इसको जोन बना देता हूँ। ये पैरेलल चैनल पे गया मैं यहाँ से, ये मैंने जोन बना दिया ताकि मेरी, ठीक है, तीस मिनट पर और कहीं बार बार ऐसा लग रहा है अपन को दिख रहा है कि बार बार प्राइस वहां पे आया है, चलो नहीं दिख रहा। अब हम क्या करेंगे, पंद्रह मिनट पे मैं थोड़ा सा चार्ट को छोटा कर लेता हूँ। पंद्रह मिनट पे देखने की कोशिश करते हैं क्या कुछ ऐसा खास दिख रहा है, नहीं ऐसा कुछ खास नहीं दिख रहा कि जहां से बार बार प्राइस आया। जहां बार बार प्राइस आया था वहां हमने लाइनें ऑलरेडी ड्रॉ कर ली हैं। आप चाहें तो एक लाइन यहाँ भी ड्रॉ कर सकते हैं, नो इश्यू ना, यहाँ पे आप ड्रॉ कर सकते हैं, पर यहाँ एक ही बार आया ना प्राइस, इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बार बार प्राइस तो देखो यहाँ पे आया है, यहाँ पे आया है, है ना, यहाँ आया है, यहाँ आया है, तो इसलिए मैंने इस लाइन को यहाँ पे ड्रॉ करना वाजिब समझा। अब जितने भी लोग जब support और रेजिस्टेंस ड्रॉ करेंगे तो ऐसा जरूरी नहीं कि सबके सेम निकलें, क्योंकि ये तो माइंडसेट का गेम है। आपका दिमाग कहीं और से काम कर रहा है, हमारा कहीं किसी, किसी और डायरेक्शन में काम कर रहा है, तो ऑब्वियसली बात है वो support resistance थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आपके हो जाएंगे। तो हमने पंद्रह मिनट में भी हमें कुछ खास दिखा नहीं, इसलिए मैं पंद्रह मिनट में लाइन ड्रॉ नहीं की। अब हमें एंट्री लेनी है दोस्तों पांच मिनट पे। अब देखिए पांच मिनट में एंट्री कैसे बनती है। यहाँ वॉल्यूम लग जाएगा, वॉल्यूम नहीं लगेगा इसमें। हम्म, देखिए प्राइस रेजिस्टेंस से टकरा, रेजिस्टेंस ने बहु भी अपना काम, बखूबी अपना काम किया और प्राइस कहाँ आ गया, अपने support के आसपास आ गया। प्रॉपर नहीं आया पर support के आसपास आ गया। अब यहाँ पे प्राइस यहाँ आएगा, है ना, यहाँ से प्राइस यहाँ आएगा, हो सकता है यहाँ होल्ड करे या नीचे निकल जाए या ये ऊपर निकल जाए। नीचे निकलेगा या ऊपर निकलेगा ये तो इस बात पर डिपेंड करेगा कि मार्केट में उसमें वॉल्यूम कितना है। तो हमने यहाँ पे वॉल्यूम की बात की, हमने यहाँ पे टाइम फ्रेम की बात की, यहाँ, यहाँ पे हमने किसकी प्राइस की बात की, ठीक है। यहाँ पे हम तीनों चीजों, तीनों चीजों की बात कर चुके हैं और support resistance की बात कर चुके हैं, जो कि अपन अभी थ्योरी में यहाँ पे ये पढ़ रहे थे, प्राइस, टाइम और वॉल्यूम। और साथ में मैंने एक चीज और ऐड, ऐड किया था, support और रेजिस्टेंस। तो हमने अपने support resistance ड्रॉ कर लिए हैं, है ना। ये support resistance ड्रॉ करने के कुछ रूल्स हैं, हमें शॉर्ट में आपको बता देता हूँ कि हमें रिसेंट कैंडल को ज्यादा प्रेफरेंस देनी है, पुराने चार्ट को या पुराने कैंडल को या पीछे के चार्ट को अपन को वहां से support resistance ड्रॉ नहीं करना है। अपन को रिसेंटली जो चार्ट दिख रहा है वहां पे अपन को support resistance ड्रॉ करना है। और ज्यादा से ज्यादा दूसरा नियम जो है, ज्यादा से ज्यादा बॉडीज और कैंडल की विक को टच करते हुए लाइन ड्रॉ करनी है, जैसा कि अभी मैंने आपको लाइव करके दिखाया है। यहाँ पे ज्यादा ज्यादा बॉडीज को टच करके दिखाया है, ज्यादा ज्यादा बॉडीज और विक को टच करते हुए दिखाया है, और रिसेंटली कैंडल को मैंने ज्यादा तवज्जो दी है। तो ये चीज अपने को यहाँ पे ध्यान रखनी है। अब देखिए आपका support resistance ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं आप, जैसे यहाँ पे दिखाया है, हो सकता है मैं होता तो शायद मैं यहाँ यहाँ से ड्रॉ करता है, यहाँ इनको कवर करता, इनको कवर करता, इसको कवर करता, इसको कवर करता, इन सबको कवर करता और इनको सबका अपना अपना माइंडसेट होता है। जिस बंदे ने इस, इस, यहाँ पर ड्रॉ किया वो उसका माइंडसेट अलग काम कर रहा होगा। तो ये ज़रूरी नहीं है, support resistance थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, नो इश्यू। आपका support और रेजिस्टेंस दोस्तों तिरछा भी हो सकता है, नहीं है कि हॉरिजॉन्टल लाइन खींचनी है। देखो अभी मैंने आपको लाइव दिखाया था ना, देखिए ये तिरछा हो सकता है, यदि मार्केट ऊपर जाएगा तो यहाँ पे टकराने के चांसेस ज्यादा रहेंगे, तो ये आपका इंक्लाइन भी हो सकता है, आपका ऐसे भी हो सकता है आपका support resistance. तो मैंने आपको सारे पहलू बता दिए, आपकी लाइन आप कैसे भी ड्रॉ कर लें। आपको तो सिर्फ मेन आपका मोटिव ये होना चाहिए चाल पकड़ना, ये चाल चल क्या रही है। अब एंट्री कैसे लेनी, एंट्री कहाँ बनेगी वो तो अपन सीखेंगे आगे, पर एक, एक चाल पता चल गई, चल जाएगी ना अपन को। जैसे इसमें मुझे एक चाल पता चल गई कि भाई यहाँ से, यहाँ से मार्केट की चाल अमूमन नीचे की तरफ दिख रही है। मैं थोड़ा सा इसको जूम करता हूँ, चार्ट, चार्ट पर आपको शायद दिख नहीं रहा होगा, मैं थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम करके दिखा देता हूँ। अपन को सिर्फ चाल ही तो पकड़नी है। तो ये देखो यहाँ से, यहाँ से अपन को अमूमन चाल नीचे की तरफ दिख रही है, अमूमन चाल नीचे की तरफ दिख रही है। अब ये यहाँ से देखो नीचे आने के बाद पर यहाँ पे कंसोलिडेट करता ना, तो फिर अमूमन केस में तो फिर नीचे ही जाना था इसको, पर ये यहाँ से यहाँ तक आने के बाद यहाँ कंसोलिडेट नहीं किया, यहाँ ये ऊपर चला गया दोबारा से, मतलब अपने प्रीवियस हाई के जो प्रीवियस जो उसका हाई था उसके लमसम बराबर पे पहुँच गया, उसके ऊपर ही निकल गया। तो इस थोड़ा सा इस चीज की संभावना कम हो जाती है कि मार्केट नीचे जाएगा। तो हमें मतलब चाल पकड़ना, हमारा मेन मोटिव ये होना चाहिए support resistance ड्रॉ करते वक्त कि हम इसकी चाल को पकड़ सकें कि मार्केट किस तरह का जाने के संकेत दे रहा है। अब आता है आपका एंट्री लेवल, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एंट्री लेवल, हमें एंट्री कैसे लेनी है। देखो जब हम दोस्तों support और resistance ड्रॉ कर लेंगे, <clears throat> इसको पहले यहाँ से समझिए। यहाँ पे मैं आपको एक चीज बताता हूँ, मान के चलिए ये मेरा रेजिस्टेंस है, ये मेरा support है। प्राइस support, support पे आया, रेजिस्टेंस पे गया, नीचे support पे आया, रेजिस्टेंस पे गया, support पे आया, रेजिस्टेंस पे गया, support पे आया, रेजिस्टेंस पे गया। ये हमने चाल पकड़ ली, हमने support और रेजिस्टेंस ये ड्रॉ कर लिए थे, ठीक है। अब देखिए, अब आप खुद सोचिए, प्राइस support पे आता है तब रेजिस्टेंस पे जाता है, है ना। प्राइस support पे आता है तब रेजिस्टेंस पे जाता है, प्राइस support पे आता है तब रेजिस्टेंस पे जाता है। अब मान के चलो मैं कहीं आनंद फानन में मैंने अचानक चार्ट खोला और मुझे यहाँ ग्रीन ग्रीन कलर की कैंडल बनती हुई दिखी, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे। तो हम लोग क्या करते हैं, जैसे हरी हरी कलर की कैंडल बनती दिखती ना, तो हम क्या करते हैं, हम एंट्री ले लेते हैं। और हम एंट्री लेते हैं, हम देखते हैं यहाँ आगे रेजिस्टेंस बैठा है, आगे ये बैठा है रेजिस्टेंस, तो हम यदि बाई की एंट्री लेंगे तो मार्केट को सेल पर जाएगा मार्केट, और हमारा एसएल चला जाएगा। सेम सेल की पोजीशन में हम लोग क्या करते हैं, जैसे देखते हैं ना, अरे यार मार्केट तो नीचे जा रहा है, नीचे आ रहा है मार्केट, चलो सेल की पोजीशन लगा लो। तो हम लोग यहाँ पर कहीं सेल की पोजीशन लगा लेते हैं, और जैसे हम सेल की पोजीशन लगाते हैं मार्केट support से टकराता है और ऊपर चला जाता है, क्योंकि हमने support resistance को नजरअंदाज कर दिया। ये गलती अक्सर लोग करते हैं, जिसको मैंने आपको इस डायग्राम में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आप ये देखिए, ये support पे था प्राइस, अब मान लो मेरे हाथ से प्राइस निकल गया, मार्केट निकल गया, तो मुझे अब कहाँ, यहाँ पे या यहाँ पे, यहाँ पे कहीं एंट्री नहीं लेनी है। क्यों? आगे बैठा है ये वाला रेजिस्टेंस, तो रेजिस्टेंस को टूटने के बाद आपको एंट्री लेनी है। तो रेजिस्टेंस टूटे तो एक अच्छी कैंडल से टूटे, ध्यान रहे दोस्तों, रेजिस्टेंस अच्छी कैंडल मतलब मोटी, मतलब जिसकी बॉडी बड़ी हो, तो यहाँ पर रेजिस्टेंस टूट गया अच्छी कैंडल से, इसने रेजिस्टेंस तोड़ दिया, तो क्या मैं यहाँ से एंट्री ले लूं? तो दोस्तों यहाँ भी एंट्री नहीं लेनी है हमें। क्यों? क्योंकि यहाँ ऊपर ही बैठा है रेजिस्टेंस। भाई तभी तो मैंने आपको अलग अलग टाइम फ्रेम में ये सारे support resistance ड्रॉ करना बताए हैं। मैंने आपको एक घंटे में बताया, मैंने आपको तीस मिनट में भी बताया ये चीज क्यों? क्योंकि हमारी एंट्री गलत ना हो जाए। मैंने आपको पंद्रह मिनट में भी बताया कि पंद्रह मिनट में भी आपको ड्रॉ करना है ताकि हमारी एंट्री गलत ना हो जाए। तो वही चीज है, यदि मैं हम्म, कहाँ गया हाँ, यदि मैं यहाँ पे एंट्री लेता हूँ तो आगे बैठा था रेजिस्टेंस, और देखो रेजिस्टेंस ने प्राइस को फेंक दिया नीचे की तरफ, दोबारा ऊपर गया ही नहीं, तो मेरी एसएल चला जाएगा मेरा, है ना। अब क्या मैं यहाँ पे ले लूं, support पे प्राइस आ गया, क्या मैं यहाँ ले लूं? यदि यहाँ लोगे तो फिर रेजिस्टेंस बैठा है ऊपर, तो मार्केट देखो साइडवेज जाने लगा, साइडवेज मार्केट चलने लगा, ठीक है। <coughs> अब आप ध्यान से देखना, support पे आपको एक कैंडल दिखी, ये support पे ये कैंडल दिखी, ये कैंडल होती है हैमर, ये हैमर कैंडल है जो हमने प्राइस में पढ़ा था बेसिक टेक्निकल में। इसके बाद मुझे यहाँ से लेनी है बाई की एंट्री, मैं यहाँ से बाई की एंट्री लूंगा। अभी मैं कंफर्मेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ से बाई की एंट्री लूंगा। मुझे निकलना कहाँ है, मुझे इस रेजिस्टेंस, जो अगला रेजिस्टेंस है उसके पहले ही निकलना है। जैसे कि लाइव चार्ट में भी साथ में दिखाता चल रहा हूं मैं, मैं यहाँ से सेल की एंट्री लूंगा तो मुझे निकलना कहाँ है, इस रेजिस्टेंस से थोड़ा सा पहले ही निकलना है मेरे को। मैं साथ में लाइव भी दिखा रहा हूँ आपको। यदि मैंने यहाँ पे सेल की एंट्री ली है तो मुझे पता है कि मेरा support ये है, सॉरी not resistance, मेरा support ये है, तो मुझे support से थोड़ा सा एक दो पॉइंट पहले ही निकलना है, ठीक है ना। अच्छा देखिए, रेजिस्टेंस पे ये बनी है आपकी क्या, शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल बनी है, तो जो क्या संकेत देती है, मार्केट को नीचे ले जाने का, ये मार्केट को नीचे ले जाने का संकेत देती है। अब देखिए आप, चलिए तो मैं यहाँ पे निकल गया, ठीक है। अब अब आगे बैठा था रेजिस्टेंस, तो अब हमें ट्रेड नहीं लेनी, अब हमें इंतजार करना है क्या ये रेजिस्टेंस टूट रहा है। तो देखो पहली कैंडल ने कोशिश किया, नहीं तोड़ पाया, दूसरी कैंडल ने कोशिश की, ठीक है तोड़ दिया, पर बहुत छोटी सी बॉडी है, बहुत छोटी सी। <coughs> मैंने आपको बताया था जब भी कोई रेजिस्टेंस या support टूटे तो अच्छी बॉडी वाली कैंडल से टूटे, पर यहाँ तो अच्छी कैंडल, अच्छी बॉडी वाली कैंडल से नहीं टूटा, तो इसका मतलब क्या है, ये टूटा है, ये गलत फेक आउट टूटा है, मार्केट देखो दोबारा से नीचे आ गया। अब दोबारा से नीचे आया, अब आपको यहाँ बन गया क्या आपका हैमर। और दोस्तों ये भी क्या है, ये इसका support है, क्योंकि इस लाइन को मैं जब आगे बढ़ाऊँगा ना तो ये support पे बन गई, तो support पे ये कैंडल बन गई, अच्छी बात है। support पे यदि कोई कैंडल बनती है, है ना, तो अच्छी बात है। तो क्या मुझे यहाँ से एंट्री लेनी चाहिए? नहीं, क्योंकि आगे बैठा है रेजिस्टेंस। तो मैं एंट्री कब लूं? मैं एंट्री लूं जब ये रेजिस्टेंस अच्छी कैंडल के साथ टूट जाए। जब ये रेजिस्टेंस अच्छी कैंडल के साथ टूट जाए तो मेरी एंट्री यहाँ से बनती है। तो मुझे निकलना कहाँ है? तो मुझे ये, ये वाला रेजिस्टेंस है ना, इसके थोड़े से पहले निकलना है। तो मुझे इसके थोड़े से पहले मार्केट से निकल जाना है और फिर इंतजार करना कि ये टूट रहा है। अब यहाँ टूट तो गया, देखिए अच्छी कैंडल से टूटा, जैसा मैं अभी, अभी तक बता रहा था कि अच्छी कैंडल से टूटे, जैसे मैंने यहाँ बताया था, है ना, वैसे मैंने यहाँ बताया कि अच्छी कैंडल से टूट गया, पर ये मार्केट ऊपर क्यों नहीं गया, ये नीचे क्यों आ गया? इसके पीछे दोस्तों रीजन है कंफर्मेशन का, ये कंफर्मेशन का, इसके बारे में अपन आगे चल के डिस्कस करेंगे, इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं अपन आगे, तो इसलिए ये मार्केट नीचे आ गया। तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं जो हम अक्सर ट्रेडिंग करने में गलती करते हैं। तो आपको support और रेजिस्टेंस को दोस्तों अवॉइड नहीं करना है। चलिए नेक्स्ट, एक बार मुझे कोई भी माइक ऑन करके एक बार मुझे ये बताएँ, हमारी सारी कैंडल कंप्लीट हो गई है? अ, हमारी सारी कैंडल्स कंप्लीट हो गई हैं क्या? चलिए ठीक, मैं, मैं चेक कर लेता हूँ। बेसिक टेक्निकल, हम्म, हो गई है, ठीक है।
तो चलिए, इस कैंडल के बारे में बात करते हैं। जब मार्केट ऊपर से नीचे गिर रहा था, मैंने बताया था जब ऊपर से नीचे मार्केट गिरता है और इस तरह की कैंडल बनती है तो ये संकेत देती है कि मार्केट शायद यहाँ से अब ऊपर जाए। अब बात ये आती है कि हम कंफर्मेशन लेने के बाद एंट्री लें कि इस कैंडल को देखते ही एंट्री ले लें। तो आपको दोस्तों इस कैंडल को देखते ही एंट्री नहीं लेनी है। इसके बाद आपको इंतज़ार करना है कंफर्मेशन का। कंफर्मेशन क्या मतलब? इस कैंडल हैमर के अगली वाली कैंडल का क्लोजिंग, मतलब ये क्लोजिंग हो गया ना, ये वाला पॉइंट क्लोजिंग हो गया, ये ओपन हो गया, तो ये क्लोजिंग इस हैमर का जो हाई है ना उसके ऊपर हो। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, देखो हमने पढ़ा था कि जब डाउन ट्रेंड में मार्केट नीचे आता है और हैमर बनता है तो हैमर मार्केट को ऊपर ले जाने का संकेत देता है। तो क्या हमें जैसे हैमर बने वैसे एंट्री ले लें? नहीं, एक सेफ एंट्री कब होती है? जब हैमर के अगली वाली कैंडल की क्लोजिंग, ये क्लोजिंग हैमर के हाई के ऊपर हो, तो ये कंफर्मेशन हो गया। तो हमें एंट्री कहां से लेनी है? हमें एंट्री लेनी है इस कैंडल से। अब ये कैंडल रेड हो या ग्रीन है, कोई भी बने, हमें यहाँ पे एंट्री लेनी है। अब हमें अपने एसएल कहाँ लगाना है? तो अमूमन जिस कैंडल पे हम एंट्री ले रहे हैं उस कैंडल की पहली वाली कैंडल का लो हमारा क्या होगा? एसएल होगा। पर ये दोस्तों थोड़ा सा रिस्की रहेगा एसएल। क्यों? क्योंकि हमें support के नीचे हमेशा एसएल लगाना होता है। इसको आप ऐसे समझिएगा, अभी तक अपन support resistance की बात कर रहे थे, है ना। support पे आता है प्राइस, Resistance पे जाता है, support पे आता है, Resistance पे जाता है, ऐसे तो चल रहा था अभी, है ना। अब मान के चलो थोड़ी देर के लिए यहाँ मेरा हैमर बन जाए, इस कैंडल से मैं कंफर्मेशन ले लूं यहाँ पे, और इस कैंडल से मैं एंट्री ले लूं, ठीक है। और मैं इसकी पहली वाली कैंडल का ये लो यहाँ पे अपना ऐसे लगा दूंगा, तो पता क्या होगा, मार्केट हो सकता है ऊपर जाए और फिर नीचे आ जाए और आपका एसएल चला जाए। तो हमें एसएल हमेशा support के नीचे लगाना है। जब ऐसे ऐसे मार्केट चलता है तो हम अपना एसएल support के नीचे लगाएंगे। इस चीज को हमें याद रखना है दोस्तों, नहीं तो हम यदि वहां पे आ, पहले लगा देंगे तो हमारा एसएल चला जाएगा। अब हमेशा तो नहीं जाता, पर फिर भी जैसे इस केस में नहीं गया, पर हमें तो एक सेफ एंट्री बनानी है। तो इस कैंडल पे मुझे एंट्री लेनी है, तो मैं क्या करूंगा, जो support होगा यहाँ पे, ये support है, ये support एरिया है, तो इसके नीचे मैं अपना एसएल हैमर के नीचे लगा दूंगा अपना एसएल, ठीक है। अब तो एसएल तो लगा लिया, अब निकले कहाँ? तो अब ये तो कुछ अभी बना नहीं है चार्ट में, इस तरफ का तो कुछ बना नहीं है, पर ये तो बन गया ना। तो आपको पहला Resistance देखो ये दिखा, पहले ये support था, ये देखो पहले ये support था, तो आपको पहला तो यही निकलना है। यदि इससे भी मार्केट निकल आगे निकल आता है तो दूसरा टारगेट आपका कौन सा होना चाहिए, ये वाला जोन, क्योंकि यहाँ प्राइस ने काफी टाइम कंसोलिडेट किया, काफी टाइम टच किया है। तो देखो दूसरा टारगेट आपका ये है। तो इस तरह आपको एसएल लगाना और इसी तरह आपको टीपी लगाना है। ऐसा नहीं है कि आपने यहाँ यहाँ एंट्री ले ली, सीधी टीपी आपने यहाँ पर लगा दी। कई बार क्या है, प्राइस यहाँ तक गया और यहीं से फिर लौट आएगा। तो, तो अपन बिगिनर है, अपन को इतना इतना ज्यादा एक्सपीरियंस तो है नहीं है कि मार्केट एकदम ऊपर ही जाएगा या एकदम नीचे ही जाएगा। तो समय समय पे अपना प्रॉफिट बुक करो, क्योंकि अपन अपना मेन मोटिव ये होना चाहिए कि अपनी जेब से पैसे नहीं जाए और हम ट्रेडिंग सीख जाएं। तो उसके लिए ये है कि समय समय पर अपना जल, जैसा हो अपना छोटा मोटा प्रॉफिट बुक करो और निकलो मार्केट से। जैसे हमें मार्केट का अनुमान लग, लगता जाएगा कि यार हाँ यार ये यहाँ तक नहीं, ये तो यहाँ तक जाएगा, तो मैं फिर अपना टीपी बढ़ा दूंगा अपना, जैसे जैसे एक्सपीरियंस आएगा। और वैसे वैसे मुझे अपना लॉट का साइज बढ़ाना है। मैं इस चीज को बार बार रिपीट करता हूँ। अक्सर लोग है ना बड़े बड़े लॉट पर ट्रेड करते हैं, तो मैं हमेशा ये कहूंगा आप शुरुआती दौर में जीरो पॉइंट जीरो वन पे ट्रेड करें पहली बात, और अकाउंट का साइज बड़ा रखें, और समय समय पर अपना दो दो तीन तीन डॉलर जो भी मिल रहा है ना, कि मार्केट इतना अच्छा है, आपकी गलती से गलत ट्रेड भी डल गई ना तो सुबह दोपहर तक शाम तक वो पॉजिटिव हो जाती है, और जैसे आपकी पॉजिटिव वैसे अपना पैसा ट्रेड बंद कर दो, अपने पैसे निकाल लो, अपना प्रॉफिट बुक कर लो, कहने का मतलब मेरा ये। तो ये चीजें हैं आपको ध्यान रखनी है। हालांकि और भी बहुत सारी चीजें जो आगे अपन धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। तो मैं आज के लिए इतना ही काफी है, है ना। Rest of the class will continue tomorrow. कोई, कोई, कोई भी क्वेश्चन है आपका तो आप मेरे से वो डिस्कस कर सकते हैं, किसी तरह की कोई क्वेरीज है।